Hello guys, तो कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे PayKun Payment Gateway को अपनी वेबसाइट में इंटीग्रेट कर सकते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, आपने लास्ट टाइम देखा था कि मैंने रेजर पे को इंटीग्रेट करना सिखाया था, तो कस्टमर, सॉरी सब्सक्राइबर्स की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी कि कोई दूसरा पेमेंट गेटवे एंड ऑल्सो कि हम कैसे अलग-अलग पेमेंट गेटवे को कैसे वेबसाइट में इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले एक डेमो, देन मैं उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप कैसे उस पेमेंट गेटवे को इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ अच्छा सा, जो कि मैंने खुद एच टी एम एल उसका डिज़ाइन किया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है एक चेकआउट फॉर्म, बिल्कुल smooth and responsive checkout form. इसका कोड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, वरना आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको लिंक वहां सेंड कर दूंगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इस फॉर्म का मैं आपको पूरा बताता हूँ कि इसके अंदर देखिए बिलिंग एड्रेस, ये बिलिंग की डिटेल्स है फुल, और ये है योर कार्ट। इसके अंदर आप ये स्टैटिक कंटेंट है अभी, तो आप इसे डायनामिक भी कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक पेमेंट करके देखते हैं इसमें। तो यहाँ मैं फिल करूँगा नेम एंड मेरा लास्ट नेम एंड मेरा मोबाइल नंबर एंड यहाँ पे मेल आईडी एंड ये फ्रेंड्स एड्रेस, ये ऑटोमेटिक एड्रेस आ गया। यहाँ पे आप एड्रेस टू भी डाल सकते हो optional, city, state and pin code. तो चलिए फ्रेंड्स कंटिन्यू पेमेंट पे क्लिक करते हैं। तो ये पेमेंट होने के लिए प्रोसीड हो रहा है एंड देखिए ये आ गया checkout form, smooth and responsive and plus आप देखिए यहाँ पे एक ऑर्डर आईडी है जो मैंने खुद से जनरेट की है पीएचपी के थ्रू, वो आपको करना सिखाऊंगा। और यहाँ पे अमाउंट आ गया जो वहाँ पे टोटल अमाउंट में आ रहा था, जो डिटेल्स हमने फिल करी थी वो कंटेक्ट डिटेल्स में आ गई। तो चलिए नेक्स्ट करते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स मांग रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम टेस्ट मोड में हैं, तो मैं आपको टेस्ट क्रेडेंशियल डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। वैसे सिंपल है four two four two four two, जब तक ये ओके नहीं हो जाता। एंड इसके बाद यहाँ पे जो एक्सपायरी हो डालनी है twelve by twenty four and C V V है one two three. And demo आप यहाँ पे लिख के पे नाउ पे क्लिक कर सकते हैं। एंड देखिए यहाँ पे चूज एक्शन आ रहा है, बिकॉज पेकन ये गेट कर चुका है, ये टेस्ट ट्रांजेक्शन है, तो यहाँ पे आप एक्शन या फेल्ड करके रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं या फिर इसका स्टेटस देख सकते हैं कि स्टेटस क्या है। तो चलिए अब मैं पहले सक्सेस करता हूँ। तो देखिए पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, ट्रांजेक्शन आईडी और डेट आ गया है। अब ये रिडायरेक्ट करेगा सक्सेस पेज पे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ सक्सेस पेज मैंने एक्चुअली क्रिएट नहीं किया है, लेकिन यहाँ पे आपको डिटेल्स ऑल मिल जाएंगी कि आप कैसे उस पेज को कस्टमाइज़ करके वहाँ पे डिटेल्स शो करा सकते हैं। फ्रेंड्स इसके लिए अगर आप कमेंट करेंगे और कमेंट अगर थोड़े से ज़्यादा हो जाएंगे तो प्लीज़ इसके ऊपर भी एक वीडियो कि आप कैसे सक्सेस पेज को कस्टमाइज़ कर सकते हैं पेकन के, मैं क्रिएट कर दूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, ये था डेमो एंड अब देखते हैं स्टेप बाय स्टेप कि हम कैसे PayKun Payment Gateway को अपनी वेबसाइट में इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
बंटाई मित्रों, अच्छे वीडियो आने वाले हैं। Press the bell icon.
इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कोई भी क्वेरी तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं PayKun के पेमेंट गेटवे के रजिस्ट्रेशन के लिए। तो यहाँ पे आप PayKun टाइप कर दीजिए सिंपली एंड PayKun की website आ जाएगी। एंड फ्रेंड यहाँ से आप Signup पे क्लिक कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे email ID, first name, last name, mobile number, password, I am agree with this terms and condition, यहाँ पे इजीली आप Signup कर सकते हैं। उसके बाद कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स लाइक पासबुक का फ्रंट पेज एंड कोई जीएसटी या आरटीआर का नंबर, आपका ये ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाएगा। तो चलिए मैं बस ऑलरेडी अकाउंट है तो यहाँ से मैं लॉगिन करूँगा, ईमेल एंड पासवर्ड ये मैंने लॉगिन कर लिया। उसके बाद ये PayKun के प्रोडक्ट्स आ गए, तो हमें चाहिए पेमेंट गेटवे और बाकी भी आप डिटेल्स देख सकते हैं। तो हम आ गए डैशबोर्ड डॉट PayKun पे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ट्रांजैक्शन, सेटलमेंट्स, पेमेंट लिंक्स, आप यहाँ से पेमेंट का लिंक भी क्रिएट क्रिएट कर सकते हैं। जैसे अगर मुझे अभी किसी अपने फ्रेंड को या किसी क्लाइंट को या किसी कस्टमर को पेमेंट का लिंक भेजना है तो यहाँ पे आप amount, payment for description, multiple customer भी चूज़ कर सकते हैं जिससे लिंक जल्दी से एक्सपायर ना हो। First name, last name, mobile number automatic set करके आप यहाँ से एक लिंक क्रिएट कर सकते हैं। एंड फ्रेंड, उससे पहले है ट्रांजेक्शन का टैब्स, जो भी आपने ट्रांजेक्शन की होंगे यहाँ पर ट्रांजेक्शन डिटेल्स आपको दिख जाएगी, आप इसे फिल्टर भी कर सकते हैं। कस्टमर, जो आप लिस्ट कस्टमर यहाँ पे करना चाहें, ऐड न्यू कस्टमर, यहाँ से आप रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं कि आपकी क्या-क्या ट्रांजेक्शन की रिपोर्ट्स है। और यहाँ पे माई अकाउंट में आप अपनी प्रोफाइल भी मेंटेन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक्टिवेशन स्टेटस एक्टिवेटेड आ रहा है, आपका पेंडिंग आएगा और यहाँ पे मर्चेंट आईडी भी आपको मिल जाएगी। तो चलिए सेटिंग में देखते हैं, सेटिंग में क्या-क्या है। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिलेंगे, यहाँ सिक्योरिटी का ऑप्शन है जहाँ से आप एपीआई की जनरेट कर सकते हैं। कस्टमाइज यूआई, यहाँ पे आप अपने PayKun की जो मैंने आपको दिखाया था ट्राइदेव लिखा हुआ आ रहा था, यहाँ पे आप इसका कलर कोड या आप यहाँ पे लोगो भी अपलोड कर सकते हैं। एंड कॉन्फ़िगरेशन में भी कुछ बेसिक डिटेल्स है जो आप आराम से देख के कस्टमर केयर डिटेल्स कि आप ऑटोमेटिक वहाँ से लिंक से रिडायरेक्ट कर दें, तो आप इसको देख लीजिएगा, कोई इशू नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पे टेस्ट मोड पे, बिकॉज हम टेस्टिंग में काम कर रहे हैं, हम लाइव में काम नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा डीएक्टिवेट सैंडबॉक्स अकाउंट आ रहा है। अगर आप पहली बार इस अकाउंट में लॉगिन करेंगे तो आपका जनरेट सैंडबॉक्स अकाउंट ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आप यहाँ पे एंटर पासवर्ड करके अपडेट कर सकते हैं, न्यू पासवर्ड बन जाएगा। मैं एज इट इज छोड़ देता हूँ या फिर आप पासवर्ड बना ही लीजिएगा। मैं सैंडबॉक्स में लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मेरी ईमेल आईडी एंड पासवर्ड है, ये मैंने लॉगिन किया सैंडबॉक्स अकाउंट में बिकॉज ये टेस्टिंग के लिए होता है। सेम यूआई है, ट्रांजेक्शन, सेटलमेंट, पेमेंट लिंक्स। और यहाँ पे हमें जाना है सेटिंग्स में, कॉन्फ़िगरेशन में।
सॉरी सिक्योरिटी में, माई बैड, और यहाँ पे आपको जाना है एपीआई की में। तो फ्रेंड्स मैंने ऑलरेडी जनरेट की हुई है, आप यहाँ पर जनरेट पे क्लिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपकी जनरेट हो जाएंगी, और आपको दोबारा जनरेट करनी है रीजनरेट पे क्लिक कीजिएगा, एक ओटीपी आएगा और आपकी एपीआई की दोबारा जनरेट हो जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, ये आपका अकाउंट सेटअप हो गया, आपको यहाँ से एपीआई की वगैरह मिल जाएंगी। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ एपीआई की वगैरह कैसी होती है। ये देखिए, ये है मर्चेंट की जो आपको यहाँ मिल जाएगी, मर्चेंट आईडी, ये है एक्सेस टोकन की एंड ये है इंक्रिप्शन की। ये तीनों आपको इसके अंदर मिल जाएंगी, ठीक है। बिकॉज अभी मैं अगर इसे रीजनरेट, रीजनरेट करूँगा तो जो प्रीवियस होती हैं वो डीएक्टिवेट हो जाती है। तो आप यहाँ पर रीजनरेट पे क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे ओटीपी वगैरह आप ऐड करके आराम से एक, ऐप एपीआई की इंटीग्रेट, सॉरी एपीआई की जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फिर डाउनलोड करना है पेकन का पेमेंट गेटवे किट। ये आपको गिटहब पे लिंक मिल जाएगा और मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। यहाँ पे आपको देखिए सैंपल किट आ रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये एक सैंपल किट है, आप इसे आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। तो फ्रेंड्स मैं आपको इसका पूरा फाइल स्ट्रक्चर दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे पेकन का पेमेंट गेटवे, ये आपको ऑल फाइल्स इसके अंदर मिलेंगी, जिसमें एक फोल्डर होगा डेमो, एक होगा एसआरसी और ये कुछ फाइल्स होंगी। ये आप इसको एज इट इज़ छोड़ सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। एंड इसके बाद हम चलते हैं सबसे पहले सोर्स में। तो फ्रेंड्स सोर्स में कुछ फाइल है क्रिप्टो पेमेंट वैलिडेटर, ये आपको डिलीट नहीं करनी है, ये बहुत ही नीडफुल फाइल है। उसके बाद आपको जाना है डेमो के अंदर। तो डेमो के अंदर आपको दो फोल्डर और दो फाइल मिलेंगी, एक रिक्वेस्ट की, एक सबमिट की, और एक फोल्डर मिलेगा सक्सेस का और एक फोल्डर मिलेगा फील्ड का, जहां से आप सक्सेस और फील्ड पर रिडायरेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको ये सबलाइम में खोल के दिखाता हूँ कि मैंने इसमें क्या, आ, चेंजेस किए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये request dot P H P है, यहाँ एक ये फॉर्म है, थोड़ा छोटा करके दिखाता हूँ, ये फॉर्म है और यहाँ पे मैंने एक छोटा सा बूटस्ट्रैप का फॉर्म डिज़ाइन किया है। बिकॉज अगर आप इसके स्ट्रक्चर को डाउनलोड करोगे तो आपको बेसिक टेबल मिलेगी जिसके अंदर आपको, आ, डिटेल्स चीज़ें मिल जाएंगी, तो आप उसे अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो देखिए जैसे कि यहाँ पे प्रोडक्ट नेम आ रहा है, मैं आपको नीचे दिखाता हूँ। ये सबसे पहले फर्स्ट नेम, फिर लास्ट नेम, फिर mobile number, female, address, address to city, state, zip, and then friend यहाँ पे कुछ प्राइवेसी पॉलिसी, जैसा कि मैं आपको डेमो के अंदर दिखा देता हूँ, आपको ईजी रहेगा समझने में।
Hi guys, it's just a short promotion. Actually, it's about, uh, if you want to make any type of website, Android app or software, so you can contact us anytime on this website traidev.com, or you can easily comment me on YouTube and also connect me on Instagram. अगर आपको किसी भी टाइप की website या सॉफ्टवेयर, एंड्रॉयड ऐप या कोई भी रिक्वायरमेंट हो, या उसके आपको कोई पहले से प्रोडक्ट हो उसके लिए आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, या उसमें कोई भी प्रॉब्लम हो, तो आप कभी भी कमेंट, मैसेज और इंस्टा कर सकते हैं। Thank you for hearing this, bye bye. तो देखिए फ्रेंड, जैसे कि यहाँ पे मोबाइल नंबर, एड्रेस और ये टोटल अमाउंट 300। यहाँ पे मैंने एक, आपको जैसे पता होगा HTML आप अगर यूज़ करते हैं तो इनपुट की एक हिडन एट्रीब्यूट होता है जिसके अंदर मैंने अमाउंट सेव करा दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अमाउंट, नेम है अमाउंट एंड वैल्यू है 300। तो फ्रेंड्स ये था HTML का स्ट्रक्चर आपका बेसिक, जिसको आप अपने इजीली कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं आप submit dot P H P के, बिकॉज इस फॉर्म का action submit dot P H P पे है जो ऑटोमेटिक पेकन वालों ने जनरेट करके दिया है। तो इसमें आप देख सकते हैं payment dot P H P, validator dot P H P, crypto dot P H P, ये तीनों ही फाइल इसमें रिक्वायर्ड हैं। ये आपको चेंज नहीं करनी है, ना ही इसका ऑर्डर चेंज करना है। उसके बाद आ जाते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे फर्स्ट नेम पे, जो आपका फर्स्ट नेम वहाँ पे एको करेगा, जो आप अपने फॉर्म से यहाँ से डिटेल्स ले रहे हैं। उसके बाद प्रोडक्ट नेम, तो फ्रेंड्स आप प्रोडक्ट नेम भी रख सकते हैं या फिर एक ऑर्डर आईडी भी इसमें डाल सकते हैं। मैंने रैंडमली ऑर्डर आईडी जनरेट की है एंड देन आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद ईमेल, अमाउंट, अमाउंट फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अमाउंट जैसे कि मैंने वहाँ पे आपको दिखाया था हिडन फील्ड में मैंने डाला था, आप किसी भी और तरीके से डाल सकते हैं। कंटेक्ट, कंट्री मैंने ऑटोमेटिक यहाँ पे इंडिया कर दी है, state, city, postal code and address. तो फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ ये कमेंट में कुछ लिखा हुआ है पैरामीटर रिक्वायर्ड्स, कि पैरामीटर क्या क्या रिक्वायर्ड है। सबसे पहले एम आई डी, जो कि मैं आपको दिखा चुका हूँ कि आप एम आई डी यहाँ से गेट कर सकते हैं। सेकंड उसके बाद access token and encryption key, जो आप जैसे ही जनरेट करेंगे तो आपको तीनों मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड एक कमेंट है is live, set true for production environment and false for sandbox और टेस्टिंग मोड। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम टेस्टिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आपको ट्रू मिलेगा, तो आपको यहाँ पे से फॉल्स करना है। ठीक है फ्रेंड्स, और उसके बाद कोई ज़्यादा डिटेल्स नहीं है। ये एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ है जिसके अंदर हमें डिटेल्स चाहिए। उसके बाद यहाँ पे successful URL and fail URL, अगर आपका सक्सेसफुल होगा ट्रांजेक्शन सक्सेस डॉट पी एच पी पे ले जाएगा और फेल होगा तो फेल्ड पे ले जाएगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ, product name, amount, success URL, fail URL, and यहाँ पे आप U S D to I N R कर सकते हैं। एंड ये सिंपल एक इनका कस्टमाइज्ड कोड है। उसके बाद हम ट्रांजिशन पे चलते हैं दोबारा से और ये ट्रांजिशन करके देखते हैं। ये मैंने डिटेल्स ऑटोमेटिक फिल कर ली एंड इसके बाद यहाँ पे मैं कंटिन्यू टू पेमेंट करता हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, एज इट इज़ जैसा मैंने आपको पूरा समझाया था, जो अमाउंट था उसके अंदर वैल्यू के अंदर वो अमाउंट यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे कंटेंट डिटेल्स आ रही हैं, यहाँ पे हम नेक्स्ट करके और यहाँ पे गेट कर सकते हैं। मैं आपको टेस्टिंग दोबारा से करके दिखाता हूँ। Twelve twenty four one two three and demo and pay now. तो फ्रेंड्स अगर आप सक्सेस करते हैं तो सक्सेस आएगा, फेल्ड करते हैं तो फेल्ड पे आएगा। मैं सक्सेस पर क्लिक करता हूँ और अगर ये आप लाइव में यूज़ करेंगे तो ऑटोमेटिक जैसे मैंने आपको बताया कि सक्सेस पे रिडायरेक्ट हो जाएगा, तो पेमेंट सक्सेसफुल। एंड यहाँ पे जो ये पूरा एरे आ रहा है, इसके एरे को आप आराम से कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने आप से, और आप मुझे कमेंट कीजिएगा अगर आपको कोई भी इशू है। तो फ्रेंड्स ये है हमारा पूरा पेमेंट गेटवे का सेटअप। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है अदर, आप आराम से इसको किसी भी वेबसाइट में इंटीग्रेट कर सकते हैं, अपने हिसाब से भी इंटीग्रेट कर सकते हैं, या फिर इस कोड को यूज़ कर भी कर सकते, यूज़ करके भी कर सकते हैं। आप मुझे कमेंट कीजिएगा और Instagram पे मैसेज कीजिएगा, मैं आपको इस कोड का लिंक सेंड कर दूंगा। तो फ्रेंड्स अगर कोई भी क्वेरी हो, कोई भी इशू हो, प्लीज़ आप मुझे कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। और प्रीवियस वीडियो अगर आपको HTML वगैरह में प्रॉब्लम हो तो यहाँ पे आप चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट के अंदर जाके आपको यहाँ पे complete responsive HTML website, HTML CSS, JavaScript codes, snaps, snaps सब आपको मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट, व्हाट्सअप, इंस्टा जो भी मन करे कुछ भी कर सकते हैं।